नमस्कार दोस्तों तो अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। तो आज हम आप लोग के साथ लेके आए हैं आलू और सेम की ऐसी सब्ज़ी जिसके आगे सारी सब्ज़ी फेल है, इसके आगे अचार भी फेल है। बहुत चटपट, बहुत टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। तो आप लोग एक बार ज़रूर इसे बनाकर ट्राई कीजिएगा। देखिए कितना अच्छा बना है, कितने टेस्टी लग रहे हैं देखने में, खाने में भी उतना ही टेस्टी लगते हैं दोस्तों। तो इसे आप ज़रूर बनाइएगा। देखिए आप लोग को हम पास से दिखा देते हैं कितनी टेस्टी बने हैं। तो चलिए आप लोग को हम बनाकर इस सब्ज़ी को दिखाते हैं। चूल्हे पे चढ़ाएँगे हम कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। सेम को हमने छील कर काट लिया था साइड से। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, चार कटी हुई हरी मिर्च। इसको हम सुनहरा होने देते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ आलू। आलू को हमने छील के काट लिया था। तो देखिए आलू को हम डाल देंगे। दो बड़े साइज़ के आलू हमने काटे थे बस, और ढाई सौ ग्राम सेम था। तो देखिए आलू और सेम की सब्ज़ी हम बना लेते हैं। आलू को सुनहरा कलर होने देते हैं हम। देखिए आलू गोल्डन होने लगा है मेरा। अब यहीं पे हम डाल देंगे कटा हुआ सेम, जिसको हमने साइड साइड से उसके छिलके हटा करके, जो लंबा सा होता है उसको हटा करके काट लिए थे। आप अपने जैसा सेप मन करे वैसे काट सकते हैं। तो हम इसे तीन से चार टुकड़ों में काट लिए हैं और आलू को और सेम को फ्राई कर लेते हैं पहले। तो देखिए आलू और सेम को हम ढक करके फ्राई कर रहे हैं, कितना टेस्टी लग रहे हैं। आलू और सेम दोनों हल्का हल्का गोल्डन हो गए हैं। देखिए यहाँ पे ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी होते हैं दोस्तों। तो इन्हें हम अच्छे से चला देते हैं। आलू गोल्डन हो गया, देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में। इन्हें ढक करके हम थोड़ी देर और पकाएँगे। तो देखिए आलू और सेम भुना गए हैं, तो इनको हम साइड में तेल करके निकाल लेंगे। साइड में करके इन्हें हम निकाल लेंगे छन्नी से। देखिए इस तरह से निकाल लेना है। बाकी तेल इसी में रहेंगे जिसमें हम मसाला को फ्राई करेंगे। और आलू और सेम को हम साइड में करके निकाल लेंगे। तो इसमें कुछ जीरे रह गए हैं तो उसमें हम मसाला फ्राई करेंगे। हम एक बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डालेंगे।
तो प्याज को हम काट लिए हैं देखिए, और तेल में डालकर अच्छे से हम फ्राई करेंगे। तेल कम था तो थोड़ा सा और तेल ऐड कर देंगे यहीं पे हम, और प्याज को हम फ्राई करेंगे। प्याज गोल्डन हो गए हैं, देखिए हम फ्राई करके निकाल लिए, आलू सेम को दिखा दिए आप लोगों को। अब इसमें यहीं पे हम डालेंगे अदरक, लहसुन और पीली सरसों का पेस्ट। आधी चम्मच पीली सरसों लिया था हमने और दो दस बारह लहसुन की कलियाँ लिए थे और वन पिंच अदरक लिए थे। उसको हम पेस्ट बना लिए थे, इसमें डालकर हम फ्राई किए हैं और यहीं पे हम डाल लेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला, कश्मीरी मिर्च हम डाल देंगे टेस्ट के, सॉरी इसका टेस्ट नहीं होता है, कलर के लिए डालते हैं। हल्दी पाउडर डाल देंगे एक चम्मच और हम फ्राई करेंगे मसाले को। मसाले में हल्का सा पानी डाल के हम फ्राई करेंगे, चिपक गए हैं तो। तो चलिए इन्हें हम मसाले को फ्राई कर लेते हैं। पानी हमने ऐड कर लिया दो से चार चम्मच तक और मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे। मसाले जितने अच्छे फ्राई होंगे सब्ज़ी उतना ही उभर कर टेस्टी होगा। तो चलिए हम मसाले को फ्राई करते हैं। देखिए मसाला का कलर कितना प्यारा आया है। तो ऐसे मसाले को फ्राई करना है। यहीं पे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे इसमें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। तो मसाले तेल छोड़ने लगे हैं देखिए साइड साइड से, तो इसका मतलब मसाला मेरा लगभग पक गए हैं। तो देखिए ऐसे चलाना है कि नीचे से मसाले पकड़े नहीं। यहीं पे हम डाल देंगे आधी कप पानी, जिससे मसाले अच्छे से मिल जाए, लम्स ना हो मसाले में। और यहीं पे आलू और सेम फ्राई किया हुआ हम डाल देंगे और इसको मसाले में हम मिक्स कर देंगे और ढक के हम थोड़ी देर के लिए पकाएँगे। इनको हम मिक्स कर दिए मसाले में और ढक के हम थोड़ी देर के लिए इनको छोड़ देते हैं। तो देखिए हम ढक के छोड़ दिए हैं, इन्हें एक बार हम चला लेते हैं। देखिए सब्ज़ी मसाले आपस में मिलने लगे हैं, सॉफ्ट होने लगे हैं सेम। बहुत जल्दी सेम सॉफ्ट हो जाते हैं, तो इसलिए इनको हल्का ही फ्राई करके निकाल लेना है। पहले इसीलिए मैं आलू डाली थी। ढक के हम थोड़ी देर पकाएंगे इनको। तो देखिए आप लोग को हम दिखाते हैं फिर चला करके। ऐसे चलाना है कि नीचे से सब्ज़ी पकड़े नहीं। तो सब्ज़ी देखिए आलू भी पक गया है, पास से आप लोग को दिखा देते हैं कितने टेस्टी बने हैं। आलू भी पूरा पक गया है और सेम भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो चलिए इन्हें बन गए हैं सब्ज़ी, हम सर्व कर लेते हैं। तो एक कटोरी में हम इन्हें सर्व करते हैं। देखिए कितने लजीज हुए हैं सब्ज़ी। इस सब्ज़ी को आप लोग बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए कितने चटपट लग रहे हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं दोस्तों। तो अगर आप लोग को मेरा आलू और सेम की सब्ज़ी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट में बताइए और आप लोग बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को फुल वॉच करें। वीडियो को फुल देखने के लिए दिल से आप लोगों का thank you. मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार।